सत संग से सोधी आवे नहीं जीव चोरासिम जावे सत संग से सोधी आवे नहीं जीव चोरासिम जावे अब में तोह द्वे सोर राग हो राग या उमर व तेरी जाली अब में तोह द्वे सोर राग हो राग या उमर व तेरी जाली तो स्रीमत वगुत गीता अध्याय नमर पंद्रा के स्लोक नमर एक में कहा है कि जो इसके विभाग बता देगा बिन इन वगवानों की सथीथी बता देगा वो तत्व दर्शी संत है तो प्रमेश्वर स्वेम आते हैं वो तत्व ग्यान बताने के लिए अब वो प्रमेश्वर सच्छो वर्श पहले आये थे बनारस के अंदर भारत वर्श की कासी नगर में और वहाँ पर एक सो बीश वर्श रहे थे सह स्रीद आये थे सह स्रीद वो चले गए थे एक सो बीश वर्श एक जन्साधान की लीला की उन्होंने अमारे लिए एक निर्देश दिया एक एक्जामपल कोड किया उधान पेश करके चले गए कि यदि आप जी ने मोक्स प्राप्ति करनी है तो इस गटिया लोग की किसी अधीक वस्तू की इच्छा मत करना ये आपके गले की जहाड बन जाएगी गनी संपत्ति और ज्यादा कार कोठी ये आपको यहीं गसीटे रखेगी सत लोग जाने नहीं देंगी फिर भी प्रमात्मा ने कहा है कि जैसे आपकी किस्मत भाग में प्रमात्मा ने दिया है उसमें संतोस करना चाहे वो कितना ही है उसको अपना ना मानना ये आपका नहीं है ये भूल मत करना प्रमेश्वर ने बताया है कि काया तेरी है नहीं ये माया कहां से हो सरन कमल में ध्धान रखो इन दोनों को खो ना तो ये संपत्य तेरी है ना ये काया तेरी है जब काया ही नहीं तेरी तो संपत्य को कैसे तो अपने मान बैठा बोली आत्मा ये कोई नसा है तेरे अग्यानता का अब ये अग्यानता का नसा हटाने के लिए एंटिबाइटी की वस्तिस संग रूपी तत्वग्यान आपको डोज पर डोज दी जा रही है एक दिन आपकी ऐसी भूल मिटेगी आप बहुत ज़्यादा आस्ट्रिये मनाओगी इस बात का कि देख कितने मुर्ख बनकर हम एक रोटी के लिए और नकली लोग लाज को मेंटेन करने के लिए हम कैसे मुर्ख बनकर बगवान से दूर बने हुए थे प्रमातमा का वो ग्यान आपका आधार बनेगा तो इस लोक में वो प्रमातमा आते हैं तत्वए ग्यान परचार करते हैं उन्होंने बताया है कि अक्सरपुर्स एक पेड़ है निरंजन वाकी डार सरपुर्स वाकी डार और तिन्नों देवा साखा हैं ये पातरूप संसा है एक ही संटेंस में परमातमाने एक अमरतवाणी में एक वक्य में एक दोहे में शिरीमत भगवत गीता अज्जाय नमर पंदरा का पूरा सरलास कर दिया उसमें कंसंट्रेट करके भष दिया जो सोच लो बुधिमान व्यक्ती को संकेत होते हैं जैसे रावन मंगन गया चून अर्तातें लंक वही विरून इस एक चौपाई में सुक्सम बेद में परमातमाने पूरी रामायन बर रखिये रावन मंगन गया चून और तात लंक वही बिरून बिरून माने नास्वा रावन आटा मंगने गया जिस कारण से उसकी लंका का सर्वय नास्वा इप जिस ने वो कथा कहानी सुन रखी है राम कहानी अब उसका माइड एक सेक्ड में पूरी सटोरी में गूम गया रावण ने कहां से आठा मांगया किस पे मांगने गया कौन थी वह सीता स्री राम चण्डर की दर्मपत्नी राम चंदर कौन था राजा जसर्द का पूत्र रावण ने जल करके सीता उठाई थी और रावण के कुल का नास हो गया था वह रामायन का पूरा का पूरा जो रामायन की कथा चितरार्थ होगी है हमारे दिमाग में इसी परकार श्रीमत भगवत गीता जाये नमर पंदरा का सलोक नमर एक में सफ़ष्ट है एक और दो में कि उल्टा लटका हुआ संसारुपी वर्कस है इसमें परमात्मा ने अपने सिंपल लेंग्वेज में बताया है उस सुक्सम वेद में बताया है एक ही संटेंस में पूरी शिरिष्टी रचना बर दी पूरा डेफिनेशन ओफ गौड बता दी अक्सरपुरस एक पेड़ है ट्री एक ट्री है और सरपुरस वाकी डार तीनों देवा रजगुन बिर्मा सत्गुन विश्णौ तमगुन शिवजी ये तीनों देवा साख खा है और पात रोप सलसा प्रमक्सरपुरस कौन है वो ये दास बताने के लिए भेज़ा है वही है जिसने अपनी द्वार रचीवी स्रिष्टी को ठीक ठीक बताया वो प्रमक्सरप्रम है श्रीमत भगवत गीता अध्याय नमर पंदरा के सलोक नमर एक से चार का निस्क्रस है के अर्दुन जब तत्वदर्सी संथ तुझे मिल जा उसकी पैचान ये है कि वो इस संसार रुपी वर्क्सके से भी भी भाग बतावागा उसके पस्टात प्रमेश्वर के उस प्रमपत की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद सादक फिर लोटकर कभी जनम मर्चू में नहीं आते जह नमर आठ के सलोक नमर एक में अरजुन ने पूछा आप जी ने गीटा जहर नमर साथ के सलोक उनटिस में जिस तत्वरम की जानकारी दी है कि उस तत्वर्म से प्रिचित, सारे द्यात्म ग्यान से प्रिचित और सभी कर्मों से प्रिचित प्राणी केवल जरा और मर्म से छूटने का ही प्रियतन करता है तो वो किम तत्वर्म ऐसा वो तत्वर्म क्या है जिसको जानकर संसार प्राणी इसातक इस अंसार की किसी वस्तों की इच्छा नहीं रखता गीता ग्यानदाता ने आठमेदाय के तीसरे मंतर में उसका उतर दिया है कि वो परम अक्सर ब्रह्म है गीता ग्यानदाता से अन्य है तो परम अक्सर ब्रह्म ही हमारा सब का जनक है वही हमारा पिता है वही हमारी माता है वही हमारा मित्र है वही हमारा भाई है वही हमारा मूल धन है तुमेव माता चे पिता तुमेव तुमेव बंधू चे सका तुमेव विद्धा चे दर्विनम तुमेव सर्व मम देव देव ये वो प्रमात्मा है जिसके अंदर ये सर्वगुन है जिनका हम रर रहकर व्यक्षान सुना और सुनाया करते थी अभी तक हमें प्रमात्मा की परिवासा का A, B, C का भी ग्यान नहीं था अब आपको A से लेकर Z तक ग्यान हो गया इस तत्व ग्यान को सुनने से क्योंकि ये ग्यान प्रमात्मा ही बताता है और प्रमात्मा के बताये कोड़ वर्ड को सांकेतिक सब्दों को प्रमात्मा का करपा पातर ही समन सकता है पच्पन सो वर्स होगे श्रीमत भगवत गीता पवितर श्रीमत भगवत गीता, पवितर चारों वेद, पवितर पुराण आजी सद्गरंथों को रचे हुए श्री वेद व्यास दिदवारा रचे गे थी आज तक ना तो वेद व्यास राइटर आफदा सद्गरंथ वो समझ सकया और ना ही आज तक के विश्वय का कोई धर्मगरू इन पवितर सद्गरंथों के सांकेतिक सब्दों को ना समझ सका इस दास पे रजाकरी प्रमेश्वर कबीर जी ने आप अपने पुन्न आत्माओं के लिए ऐसे समय में जिसमें आप सिक्षित हो सद्गरंथ हमारे जीवित है अन्य था ये पचास सो वर्स के बाद ये सद्गरंथ आपके हाथों से निकल जाते है फिर हमारे पास क्या आ जा आलिसा गनेश जी की आरती पग्वान सिव की आरती जाय गनेश जाय गनेश देवा मता थारी पारबती आमिसम लगे रहते है ये अन्य जा बाद आमिसम लगे पार रहते है बाद कर सक्वा पार लाद है अन्य वे झालिसम लगे बादेवा लगे पारती इता है